नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Shakya paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं मनोविज्ञान में BA पार्ट वन और सेमेस्टर वन में देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो आइए चलते देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया हुआ है। तो ये क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान का क्या अर्थ है, मनोविज्ञान के उद्देश्य बताइए। इसको और अथवा में भी दे सकता है, ऐसे क्वेश्चन एक ही है लेकिन तरीका हल करने का एक ही है। मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए तथा मनोविज्ञान की प्रकृति समझाइए। यानी हमको मेन चीज़ क्या है, हमको जानना केवल मनोविज्ञान के बारे में है, उसको परिभाषित करना है। अगर पूछा जाए तुम आपसे ये तो ठीक है। तो चलिए देखते हैं मनोविज्ञान को परिभा-, अप-, अपेक्षाकृत नवीन विषय होने पर भी मनोविज्ञान का विकास इतनी तेजी से एवं विभिन्न दिशाओं में हुआ है कि उसे परिभाषित करना एक जटिल कार्य है। यानी कि क्या है, मनोविज्ञान का विकास इतनी तेजी से हो रहा है कि उसको परिभाषित करना क्या है, एक बहुत ही कठिन कार्य है, उसको परिभाषित करना बहुत मुश्किल कार्य है। सभी मनोवैज्ञानिकों द्वारा एक मान्य परिभाषा को स्वीकार करने में कठिनाई का प्रमुख कारण दृष्टिकोणों एवं उपागमों में भिन्नता का होना है। यानी क्या है, मनोवैज्ञानिक डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हैं कि मनोविज्ञान की ठोस परिभाषा क्या है, क्या है मनोविज्ञान। इसमें बहुत कठिनाई आ रही है। इन विभिन्नताओं के होते हुए भी मनोविज्ञान को परिभाषित करने का प्रयास निरंतर किया जा रहा है। यानी कि फिर भी मनोवैज्ञानिक लगे हुए हैं कि आखिर मनोविज्ञान है क्या, Psychology क्या है। तो आइए देखते हैं मनोविज्ञान का अर्थ एवं परिभाषाएं। मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है। अब देखिए मनोविज्ञान क्या है, आत्मा का विज्ञान है। आत्मा के विज्ञान को कौन लेके आया था, अरस्तु लेके आया था। सबसे पहले आत्मा का विज्ञान आया था, जो कब से, प्राचीन यूनान से सोलहवीं शताब्दी तक था, ठीक है, रहा। तो इसको कौन लेके आया था, अरस्तु लेके आया था। मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, Psychology, यानी इसको क्या Psychology बोलते हैं। शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के दो शब्दों साइकी तथा लोगस से मानी गई है। यानी कि मनोविज्ञान की उत्पत्ति, Psychology की उत्पत्ति कहाँ से मानी गई है, दो यूनानी भाषा, दो यूनानी भाषाओं से मानी गई, यानी साइकी और लोगस से मानी गई है। साइकी का अर्थ है आत्मा। यहाँ पर क्या है, साइकी का अर्थ क्या है, आत्मा से, तथा लोगस का अर्थ है विज्ञान एवं विचार करने वाला विज्ञान। लोगस का क्या अर्थ है, विज्ञान, विचार करने वाला, चिंतन करने वाला विचार, वो विज्ञान।
इस अर्थ को ध्यान में रखते हुए ग्रीक दार्शनिकों अरस्तु, प्लेटो आदि ने मनोविज्ञान को आत्मा के विषय में अध्ययन करने वाला विज्ञान माना है। सबसे पहले कौन लेके आया था? अरस्तु एंड प्लेटो, ठीक है। तो उन्होंने क्या है, मनोविज्ञान को क्या माना? आत्मा और के अध्ययन के विषय में, आत्मा के विषय में एक अध्ययन करना ही मनोविज्ञान है, ठीक है, ये माना। इस विचारधारा में पहला दोष यह पाया जाता है कि आत्मा एक ऐसा अमूर्त तत्व है जिसका निरीक्षण नहीं किया जा सकता। क्या है आत्मा? क्या है आत्मा को हम देख नहीं सकते ना, उस पर अध्ययन नहीं कर सकते। कैसे करेंगे अध्ययन? आत्मा को कोई जान मतलब देख सकता है? अध्ययन प्रैक्टिकल किया जा सकता है? नहीं ना। तो इस विज्ञान को यही कह के नकार दिया गया, मतलब ये इसको नहीं माना गया। अतः इसका वैज्ञानिक अध्ययन संभव नहीं है। क्या है, प्रैक्टिकल नहीं कर सकते तो वैज्ञानिक अध्ययन संभव नहीं है, ठीक है। और ना ही इस पर प्रयोग किए जा सकते हैं, कोई प्रयोग ही नहीं किया जा सकता इस पर। दूसरा दोष यह है कि जब मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा जाता है तो यह स्पष्ट नहीं होता यहाँ पर आत्मा शब्द का प्रयोग किस अर्थ में किया जा सकता है। यानी प्रूफ मतलब इससे स्पष्ट ही नहीं होता है कि आत्मा किस रूप में प्रयोग किया, आत्मा शब्द का प्रयोग किस रूप में किया जा सकता है। आत्मा है क्या, क्या है आत्मा, यही नहीं स्पष्ट हो पा रहा है, ठीक है। अब उसके बाद आया मन का विज्ञान। आत्मा के बाद क्या आया? मन का विज्ञान। मन के विज्ञान को कौन लेके आया? पोम्पोनोजी लेके आया। ये कब से कब तक रहा? सत्रहवीं शताब्दी से उन्नीसवीं शताब्दी तक रहा, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है, चलिए देखते हैं। ग्रीक दार्शनिकों ने मनोविज्ञान को मन का विज्ञान माना है। इस विचारधारा का प्रमुख उद्देश्य मन का अध्ययन करना था। यानी इन्होंने पोम्पोनोजी ने क्या कहा कि मनोविज्ञान का है, मन का अध्ययन करना ही मनोविज्ञान है। तो आपको केवल ये लिखना है उसमें पेपर में जाके कि मनो जो मनोविज्ञान मन का विज्ञान माना है, पोम्पोनोजी ने माना, उनने उन्होंने ये कहा है कि ये मनोविज्ञान जो मन का विज्ञान है, मन पर अध्ययन करना ही मनोविज्ञान है। परंतु मन की मूर्त रूप में व्याख्या करने एवं उसे विश्लेषित करने में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। अब क्या है, जैसे आत्मा पर कोई अध्ययन नहीं किया जा सकता था, प्रैक्टिकल नहीं किया जा सकता, वैसे ही मन पर को भी कोई प्रैक्टिकल नहीं किया जा सकता, इसे प्रूफ नहीं किया जा सकता। इसका कारण यह था कि मनोविज्ञान को मन का विज्ञान मानने वालों के विचारों में सहमति नहीं थी। इसका कारण यह था कि मनोविज्ञान को मन का जो विज्ञान माना है उन आपस में कोई सहमति नहीं थी मनोवैज्ञानिकों में। इस मत के विपरीत यह कहा जाने लगा कि मन की विभिन्न शक्तियां स्वतंत्र रूप से कार्य नहीं करती। इसमें कहा गया कि मन की जो विभिन्न शक्तियां हैं वो स्वतंत्र रूप से कार्य नहीं करती, वरन वे संपूर्ण रूप से क्रियाशील हैं। मतलब वे हमेशा हमेशा एकदम क्रियाशील रहती हैं, स्वतंत्र रूप से कार्य नहीं कर पाती हैं।
अब आता है चेतना का विज्ञान। तो चेतना के विज्ञान को कौन लेके आया था? चेतना के विज्ञान को लेके आया था विलियम वुंट्स एवं विलियम जेम्स। तो विलियम वुंट ने एक अपनी प्रयोगशाला भी स्थापित करी थी मनोविज्ञान की, जिसको पहली प्रथम प्रयोगशाला माना गया था मनोविज्ञान की, ठीक है। तो आइए, मनोविज्ञान है चेतना का विज्ञान। मन के विज्ञान के रूप में मनोविज्ञान को अस्वीकार किया, किए जाने के बाद कुछ मनोवैज्ञानिकों ने मनोविज्ञान को चेतना का अध्ययन करने वाला विज्ञान माना है। क्या है? जब मन के विज्ञान को अस्वीकार कर दिया गया, नकार दिया गया, तो कुछ मनोवैज्ञानिकों ने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना है। चेतना पर अध्ययन करना ही चेतना का वो मनोविज्ञान है, ठीक है। इसके रूप में परिभाषित किया, इन मनोवैज्ञानिकों ने चेतना को मन का मूल तत्व माना है, यानी मनोवैज्ञानिकों ने चेतना का मन का मूल तत्व माना है, ठीक है। इस विचारधारा के प्रवर्तक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम जेम्स। देखो मैंने बोला था ना, सबसे पहले कौन लाया था इसको, मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान विलियम जेम्स लाया था, ठीक है। इनकी एक पहली प्रयोगशाला भी स्थापित करी, ठीक है। अपनी पुस्तक, यानी विलियम जेम्स ने अपनी पुस्तक principle of psychology, principle of psychology में लिखा है, मनोविज्ञान की सर्वोत्तम परिभाषा, मनोविज्ञान की सर्वोत्तम परिभाषा स्वयं चेतना की अवस्थाओं के वर्णन और व्याख्या के रूप में दी जा सकती है, ठीक है। यानी स्वयं चेतना की अवस्थाओं के वर्णन और व्याख्या के रूप में दी दी जा सकती है। किसकी परिभाषा? मनोविज्ञान की परिभाषा। आइए देखते हैं मनोविज्ञान की प्रकृति। इससे पहले मैं आपको एक बात और बता देता हूं कि यहाँ पे दिया हुआ नहीं है कि कोई दिया हुआ नहीं है, लेकिन एक इसके बाद चेतना के विज्ञान के बाद एक आया व्यवहार का विज्ञान। क्या आया? व्यवहार का विज्ञान, ठीक है। यानी मनोविज्ञान को क्या माना? व्यवहार का विज्ञान माना, मनोविज्ञान को व्यवहार का। इसको कौन लेके आया था? इसको लेके आया जेबी वॉटसन, जेबी वॉटसन लेके आया था, ठीक है। ये कब से रहा? बीसवीं शताब्दी से अब तक माना जा रहा है कि मनोविज्ञान क्या है? व्यवहार का विज्ञान। व्यवहार का विज्ञान क्यों माना जा रहा है? क्योंकि इस पर ना अध्ययन किया जा सकता है, किसी के व्यवहार पर अध्ययन किया जा सकता है। तो ठीक है, पेपर में आपको लिखना है कि मनोविज्ञान सबसे पहले कौन सा आया था, उसके बाद कौन सा आया था, उसके बाद कौन सा आया था, लेकिन अब जो प्रेजेंट टाइम में चल रहा है वो कौन सा, किसने क्या माना गया है। तो अब जो प्रेजेंट टाइम में माना गया वो क्या है, व्यवहार का विज्ञान माना गया है, ठीक है। इसको कौन लेके आया था, जे बी वॉटसन। इन्होंने कहा था कि व्यवहार पर अध्ययन किया जा सकता है, किसी के व्यवहार को प्रैक्टिकल भी किया जा सकता है, इसलिए विज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है, मनोविज्ञान को, ठीक है। आइए अब देखते हैं विज्ञान की, मनोविज्ञान की प्रकृति। तो मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है? मनोविज्ञान को, सॉरी, मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा गया है। ज्ञान की किसी शाखा को विज्ञान कहे जाने के लिए उसे विज्ञान की कुछ कसौटियों पर कसा जाना अत्यावश्यक है। देखो मैंने बताया था मनोविज्ञान को क्या कहा गया, व्यवहार का विज्ञान कहा गया है, ठीक है। विज्ञान ज्ञान की ऐसी शाखा है जिसमें किसी समस्या, क्रमबद्ध, पूर्ण नियोजन एवं नियंत्रित अध्ययन करके कार-, कारण तथा प्रभाव से में स्थापित किया जा सकता है। क्या है, व्यवहार पर अध्ययन करके, व्यवहार में अध्ययन क्या किया जाता है, उसके संपूर्ण क्रमबद्ध जानकारी, उस संपूर्ण व्यवहार पर अध्ययन किया जा सकता है, ठीक है। और उसमें संबंध स्थापित किया जा सकता है, उसके प्रभावों को देखा जा सकता है, ठीक है। प्रत्येक विज्ञान में कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं, यानी प्रत्येक विज्ञान में क्या है, कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं, ठीक है। मनोविज्ञान को विज्ञान कहे जाने के लिए निम्न विशेषताओं का कसौटियों पर परखना या जांचना होगा। मनोविज्ञान को विज्ञान कहे जाने के लिए विभिन्न सी एक जान, विभिन्न जानकारियां इकट्ठी करनी पड़ेंगी, ठीक है। आगे देखते हैं वो जानकारियां क्या क्या है, वो हमको देखना है, वो जानकारियां क्या क्या है। देखो पहले ये विषय सामग्री, ठीक है। अगला है प्रदत्तों का वस्तुनिष्ठ संग्रह, ठीक है। अगला है वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग, ठीक है। अगला है ज्ञान को क्रमबद्ध करना, ठीक है। अगला है प्रगतिशीलता, ठीक है। अगला है तथ्यों की जांच करना तथा पुनरावृत्ति, ठीक है। अगला है नियंत्रण, नियंत्रण कैसे करा जा सकता है, ठीक है। अगला है पूर्व कथन, ठीक है। फिर आता है प्रयुक्तता, फिर आता है प्रयुक्तता, ठीक है। फिर आता है अनंत अवशे अन्वेषण, ठीक है, ठीक है। अब आइए अब एक एक करके इनके बारे में देखते हैं कि क्या दिया हुआ है, ठीक है।
तो पहला है विषय सामग्री, ठीक है। विज्ञान की विषय सामग्री निश्चित होती है, ठीक है। क्या है कि विज्ञान की विषय सामग्री क्या है, निश्चित होती है एक, ठीक है। भौतिक विज्ञान के अंतर्गत भौतिक वस्तुओं तथा रसायन विज्ञान में पदार्थ के रासायनिक गुणों का अध्ययन किया जाता है। भौतिक विज्ञान में किया जाता है, भौतिक वस्तुओं के बारे में अध्ययन किया जाता है, उनके बारे में देखा जाता है, ठीक है। और रसायन विज्ञान में क्या है, पदार्थों के बारे में अध्ययन किया जाता है, ठीक है। आपको इतना लिख देना है। इसी प्रकार मनोविज्ञान में व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तो मनोविज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है, व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अब अगला है प्रदत्तों का वस्तुनिष्ठ संग्रह। प्रति एक विज्ञान में विषय सामग्री से संबंधित प्रदत्तों का संग्रह वस्तुनिष्ठ एवं पक्षपात रहित ढंग से किया जाता है। वस्तुनिष्ठ ठोस रूप से किया जाता है विज्ञान में, ठीक है, और पक्षपात रहित किया जाता है, कोई पक्षपात नहीं, ठीक है। मनोविज्ञान में भी प्रदत्तों के वस्तुनिष्ठ संग्रह पर बल दिया जाता है। मनोविज्ञान में भी क्या है, यानी कि विज्ञान, विज्ञान से रिलेटेड है मनोविज्ञान, विज्ञान से रिलेटेड है मनोविज्ञान, ठीक है। अगला है वैज्ञानिक विधियों का वर्णन। तो आपको इसमें केवल वैज्ञानिक विधियों का वर्णन लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है देखते हैं। समस्याओं का समाधान करने तथा प्रदत्तों के संग्रह के लिए वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। समस्याओं के समाधान के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, वैज्ञानिक विधियों का ही तो प्रयोग किया जाता है। वैज्ञानिकों में प्रयोग प्रेक्षण आदि विधियों द्वारा प्रदत्तों को एक का एक एकत्रित किया जाता है, एकत्रित किया जाता है, सॉरी। अगला है ज्ञान को क्रमबद्ध, ज्ञान को क्रमबद्ध करना। विज्ञान में प्राप्त प्रदत्तों का विश्लेषण करके ज्ञान को क्रमबद्ध कर, क्रमबद्ध यानी एक क्रम से लगाना, एक क्रम से सीखना, किसी चीज को जानना, क्रमबद्ध करना, यही होता है, ठीक है, किया जाता है। मनोविज्ञान में भी यह विशेषता पाई जाती है, मनोविज्ञान में भी यही विशेषता पाई जाती है, एक क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है, ठीक है, कि पहले हमको क्या देखना है, उसके बाद हमको क्या सीखना है, ठीक है। अगला है प्रगतिशीलता। प्रगतिशीलता विज्ञान की एक प्रमुख विशेषता है। प्रगतिशीलता क्या है, विज्ञान की एक प्रमुख विशेषता है। प्रगतिशीलता यानी हमेशा बनी रहे तो नए नए एक्सपेरिमेंट होते रहेंगे तो नई नई चीजें हमको देखने को मिलेंगी, ठीक है। विज्ञान में सदैव नवीन तथा प्रकाश में आते हैं। विज्ञान में सदैव नवीन तथ्य प्रकाश में आते हैं। यानी विज्ञान क्या है, हम कोई प्रैक्टिकल करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो क्या उसमें नई नई चीज़ें आती हैं निकल के, हमको नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं। तो आपको इसमें केवल यही मतलब लिखना है, प्रगतिशीलता में क्या है कि एक प्रगतिशील बना रहे हैं कोई चीज़ जिसको हम सीख रहे हैं या जिसको प्रैक्टिकल कर रहे हैं, उसमें नई नई चीज़ों को हमको सीखना, ठीक है, क्या है प्रगतिशीलता। मनोविज्ञान का ज्ञान भंडार स्थिर नहीं है। मनोविज्ञान का ज्ञान भंडार क्या है, स्थिर नहीं है, ठीक है। इसमें क्या है, विज्ञान में प्रैक्टिकल करा, ठीक है, हमको एक निश्चित चीज प्राप्त हो गई, ठीक है। इसमें क्या है कि इसका ज्ञान भंडार स्थित नहीं है, हमेशा चलता रहता, बढ़ता रहता, वरन प्रगतिशील है। इसमें देखो प्रगतिशील है, चलता रहता है, नहीं प्रगतिशील रहता है हमेशा। इस कारण मनोविज्ञान का क्षेत्र व्यापक हो गया है। मनोविज्ञान का क्षेत्र क्या है, व्यापक, एक विस्तार रूप ले लिया है, फैलता चला जा रहा है, ठीक है। अगला है तथ्यों की जांच करना तथा पुनरावृत्ति। क्या है, तथ्यों के बारे में जानना, जांच करना और उनकी पुनरावृत्ति के बारे में जानना है, ठीक है। विज्ञान में एक परिस्थिति में प्राप्त परिणामों की भविष्य में उसी के समान परिस्थितियों में जांच की जा सकती है। यानी एक, एक परिस्थिति में जो परिणाम प्राप्त हुआ, ठीक है, उसको भविष्य में भी हम जांच कर सकते हैं, पहचान सकते हैं, ठीक है, किसी भी परिस्थिति में जाएं, ठीक है। मनोविज्ञान में भी यही बात सत्य है। मनोविज्ञान तो आपको केवल देखो क्या है ना कि मनोविज्ञान विज्ञान से रिलेटेड है, आपको बस ये देखना है, आपको ये लिखना है, ठीक है। अभ्यास के कारण अधिगम में वृद्धि समान परिस्थितियों में सभी व्यक्तियों में पाई जाएगी। अब जितना जो अभ्यास करेगा उतनी तो जिस उसको आएगा वो। देखो ये दिया हुआ है, अभ्यास के कारण अधिगम में वृद्धि, अधिक उसके अधिगम में उतनी ही वृद्धि होगी जितना वो अभ्यास करेगा। समान परिस्थिति में सभी व्यक्तियों में समान पाई जाती है, हाँ, मतलब समान परिस्थितियों में, एक समान परिस्थितियों में सभी व्यक्तियों में समान पाई जाती है, ठीक है। नियंत्रण, अगला है नियंत्रण। विज्ञान में जिस कारक के प्रभाव का अध्ययन करना होता है उसके अतिरिक्त अन्य कारकों को नियंत्रित कर लिया जाता है। क्या है, हम जिस किसी विज्ञान में जिस एक कारक पे अगर हम प्रभाव का अध्ययन कर रहे हैं, उसके अलावा जितने भी कारक हैं उनको नियंत्रित, उनको रोक लिया जाता है, नियंत्रित कर लिया जाता है, ठीक है। मनोविज्ञान में भी एक कारक के अतिरिक्त अन्य कारकों के प्रभाव को नियंत्रित रखा जाता है। एक ही कारक उस टाइम पे इफेक्ट डाल सकता है, दूसरे कार-, कारक को नियंत्रित कर लिया जाता है, ठीक है।
अगला है पूर्व कथन। विज्ञान में पूर्व कथन किया जाता है। विज्ञान में क्या है? पूर्व कथन किया जाता है, ठीक है। मनोविज्ञान में भी यह कहा जाता है कि यदि अन्य बातें समान रहती हैं तो एक विशेष परिस्थिति में प्राणी यह व्यवहार करेगा। यानी कि अगर अन्य बातें उसकी समान रहती है तो एक विशेष परिस्थिति में प्राणी यह व्यवहार करेगा, प्राणी के द्वारा एक व्यवहार किया जाएगा, विशेष व्यवहार किया जाएगा, ठीक है। प्रयुक्तता, विज्ञान के द्वारा प्राप्त परिणामों का विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है। अब विज्ञान के द्वारा परिणामों का विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है, ठीक है। विज्ञान क्या है, एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है, तो वो परिणाम निकलता है तो उसका कई क्षेत्रों में प्रयोग किया, उपयोग किया जाता है, लाया जाता है। नए नए देखो संचार वगैरह और औद्योगिक ये सब विज्ञान की देन है। मानव जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में शोध परिणामों का उपयोग मनोविज्ञान में किया जा रहा है। तो मानव जीवन जित देखो अब क्या है, मनुष्य से रिलेटेड, मानव जीवन से रिलेटेड जितने भी अध्ययन है मनोविज्ञान से किया जा रहा है, ठीक है। मनोविज्ञान में किसका, मानव का अध्ययन किया जाता है, मानव के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अगला है अनंत अन्वेषण। विज्ञान में अन्वेषण कार्य निरंतर चलता रहता है, ठीक है। विज्ञान में क्या है, अन्वेषण कार्य निरंतर चलता रहता है। मनोविज्ञान में भी नवीन तथ्यों की खोज निरंतर चलती रहती है। मनोविज्ञान रुकता नहीं है ना, इसमें ऊपर दिया, इससे पहले मैं बता चुका हूं कि क्या है, रुकता नहीं है। नए नए एक्सपेरिमेंट, नए नए व्यवहार के बारे में नए नए अध्ययन किया जा सकता है, ठीक है, निरंतर चलती रहती है, ठीक है। विभिन्न वैज्ञानिकों के कार्यों में व्यवहार के नवीन आयामों का पता चलता है। विभिन्न वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं तरह तरह के, उनके नए नए आयाम निकलते हैं, नए नए तरीके निकलते हैं, उसके बारे में जान जानते हैं हम, ठीक है। इस प्रकार अब देखो निष्कर्ष क्या, निष्कर्ष निकला, ठीक है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि चूंकि मनोविज्ञान विज्ञान की उपयुक्त कसौटियों पर खरा उतरता है, यानी मनोविज्ञान क्या है, same as condition same apply होती है मनोविज्ञान पर विज्ञान की, यानी कि खरा उतरता है उसकी बातों पर, उसकी कसौटियों पर खरा उतरता है, ठीक है। अतः मनोविज्ञान विज्ञान की श्रेणी में आता है। इससे पहले मैं आपको बता दूंगा मनोविज्ञान क्या है, विज्ञान की श्रेणी में आता है। तो आपको लिखना ये है, सिर्फ मनोविज्ञान को विज्ञान से रिलेट करके लिखना है, ठीक है, कि मनोविज्ञान एक विज्ञान की शाखा है, या मतलब विज्ञान से रिलेटेड होता है, ठीक है। विज्ञान नियामक तथा विधायक दो प्रकार के होते हैं। यानी क्या है, विज्ञान जो है नियामक तथा विधायक कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, मनोविज्ञान विधायक विज्ञान है। मनोविज्ञान क्या विधायक, मैं है मनोविज्ञान। ठीक है, क्योंकि यह यह क्या होना चाहिए का अध्ययन नहीं करता। यानी मनोविज्ञान क्या है कि क्या होना चाहिए इसका अध्ययन नहीं करता, वो तो ये क्या हो सकता है इसका अध्ययन करता है, वरन क्या का अध्ययन करता है, यानी क्या हो सकता, क्या है ये, क्या का अध्ययन करता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्वेश्चन में इसी, इसी चैनल पे। इसके लिए तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है।